Hello friends, welcome back to my channel. So today we are going to discuss anatomy of the periodontium part 5. इसमें हम लोग पढ़ेंगे gingival सेल के बारे में और ये हमारा लास्ट पार्ट होगा anatomy ऑफ the periodontium का। इसके बाद हम नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं और जैसा कि आप जानते हैं हमने पेरियो लेक्चर शुरू कर दिए हैं, तो आप वन बाय वन वहाँ जाके पढ़ सकते हैं, ठीक है। <clears throat> तो शुरू करते हैं। सबसे पहले gingival cells की बात करते हैं। तो gingiva में कौन से सेल्स प्रेजेंट होते हैं ये हमें सीखना है। So there are different types of cells present in connective tissue. First is fibroblast, दूसरा मास्ट सेल प्रेजेंट होता है, मैक्रोफेजेस होता है, न्यूट्रोफिल्स होता है, इसमें लिम्फोसाइट्स होता है और प्लाज्मा सेल्स होते हैं। तो ये सेल्स आपको याद रखने हैं, कौन-कौन से? Fibroblast, mast cell, macrophages, neutrophils, lymphocytes और प्लाज्मा सेल्स प्रेजेंट होते हैं इसमें, ठीक है। अब वन बाय वन हम इसको ब्रीफ में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं फाइब्रोब्लास्ट की, ठीक है। तो fibroblast is a type of cell that contributes to the formation of connective tissue. हमने पहले ही पढ़ा था कि जो फाइब्रोब्लास्ट, फाइब्रोब्लास्ट सेल्स हैं वो कनेक्टिव टिश्यू को बनाने में काम आते हैं, ठीक है। वो कंट्रीब्यूट करता है फॉर्मेशन ऑफ कनेक्टिव टिश्यू, ठीक है। ये एक फाइब्रस सेलुलर मटेरियल है that supports and connects other tissues और ऑर्गन इन दी बॉडी। ये ध्यान से ये पॉइंट समझना आप लोग। ये क्या कर रहा है, ये एक फाइब्रस सेलुलर मटेरियल है that supports, ये सपोर्ट करता है और कनेक्ट भी करता है एक दूसरे टिश्यूज और ऑर्गन को, ठीक है ना। Fibroblast secrete collagen proteins that help in maintain structural framework of the tissue, ठीक है। तो याद रखना फाइब्रोब्लास्ट क्या करता है, कोलाजन प्रोटीन्स को सिक्रीट करता है, जिसकी वजह से जो टिश्यू का जो स्ट्रक्चर होता है ना वो मेंटेन होता है, ठीक है। इतना क्लियर हो गया। ये देखो, कुछ बच्चे कंफ्यूज होते हैं फाइब्रोब्लास्ट और फाइब्रोसाइट में, ठीक है। तो ये कंफ्यूजन नहीं होना है। फाइब्रोब्लास्ट का स्ट्रक्चर ऐसा होता है और फाइब्रोसाइट का स्ट्रक्चर ऐसा होता है, स्पिंडल शेप। तो ये कंफ्यूज होते हैं, फाइब्रोसाइट को फाइब्रोब्लास्ट लोग बोल देते हैं। नहीं, ये चीज़ क्लियर करके चलनी है कि फाइब्रोब्लास्ट जो सेल्स होता है <clears throat> वो इरेगुलर शेप का होता है, ठीक है। <coughs> सॉरी, जो फाइब्रोब्लास्ट होता है ना उसका इरेगुलर शेप होता है। आपको दिख रहा है यहाँ पे ये इरेगुलर शेप हो रहा है ना इसका। उसके बाद ये लार्जर साइज होता है, फाइब्रोसाइट से बड़ा होता है फाइब्रोब्लास्ट, ठीक है। डिफरेंस भी दिख रहा होगा आपको, लार्जर होता है। इसका जो न्यूक्लियस होता है वो लार्ज और ओवॉइड न्यूक्लियस होता है।
और साइटोप्लाज्म is basophilic होता है। वहीं अगर फाइब्रोसाइट की बात करोगे तो ये छोटा होता है, शेप स्पिंडल शेप का होता है, इसका जो न्यूक्लियस होता है वो स्मॉल एलोंगेटेड न्यूक्लियस होता है और साइटोप्लाज्म इसका एसिडोफिलिक होता है। तो पूरा डिफरेंस आपको पता चल गया यहाँ पे, तो अब कंफ्यूज नहीं हो गया आप लोग, ठीक है ना। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं मास्ट सेल की, ठीक है। तो mast cell play an important role in how the immune system respond to certain bacteria और पैरासाइट। तो मास्ट सेल का यही काम होता है कि कैसे हमारा इम्यून सिस्टम, कोई भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन अगर gingiva में आ रहा होगा या कोई भी पैरासाइट्स होगा तो वो उससे लड़ेगा, वो इम्यून सिस्टम को बोलता है और रिस्पॉन्ड करवाता है अगेंस्ट बैक्टीरिया और पैरासाइट, ठीक है, उसका यही काम होता है। And they help control other type of immune responses also, ठीक है। अब मास्ट सेल के अंदर केमिकल्स होता है, जैसे उसके अंदर हिस्टामिन होता है, हेपेरिन होता है, साइटोकाइंस होता है और ग्रोथ फैक्टर्स होते हैं मास्ट सेल के अंदर, ये आपको याद रखना है, ठीक है। <clears throat> देखो आपका मास्ट सेल कुछ ऐसा दिखेगा <clears throat> जिसमें हिस्टामिन ग्रैन्यूल्स होंगे, रिसेप्टर होगा, ठीक है, इसमें एंटीबॉडीज़, आईजी एंटीबॉडीज़ के रिसेप्टर्स होंगे। वो क्या करता है, वो एंटीजन जैसे ही आएगा, कोई भी एंटीजन, बैक्टीरिया हो चाहे कोई भी हो, जैसे ही आएगा वो इम्यून रिस्पॉन्स दिखाना शुरू कर देगा अगेंस्ट this antigen, ठीक है ना। तो इसमें ये जो हिस्टामिन ग्रैन्यूल्स है वो रिलीज होना शुरू होता है, जिसे कि डी ग्रैन्युलेशन बोलते हैं। तो अभी हम ब्रीफ में, डिटेल में नहीं बात कर रहे, सिर्फ ब्रीफ में, अ, डिस्कस कर रहे हैं अभी हम लोग, ठीक है। <clears throat> दूसरा सेल्स बात करते हैं मैक्रोफेजेस की। तो macrophages is a type of a white blood cell, ठीक है ना, that surrounds and kill micro organism, removes dead cells. तो मैक्रोफेजेस का काम होता है वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को मारता है, डेड सेल को रिमूव करता है and stimulate the action of other immune system cells को भी स्टिमुलेट करता है। तो मैक्रोफेजेस हमने पढ़ा था, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में भी पढ़ा है, बीडीएस में भी हमने पढ़ा है। ये क्या करता है, जो, अ, बैक्टीरिया होता है उसको एनगल्फ कर लेता है, फेगोसाइटोसिस की मदद से उसको वो किल कर देता है। हमने सब ये पढ़ रखा है, अभी हम लोग बस ब्रीफ में डिस्कस कर रहे हैं। ये क्या करता है, एलिमिनेट करता है फॉरेन सब्सटेंसेस को by engulfing foreign materials and initiate an immune response. मैंने बताया था आपको। तो मैक्रोफेजेस का स्ट्रक्चर ऐसा होता है, इसमें भी सेल मेम्ब्रेन होता है, साइटोप्लाज्म होता है, सूडोपोडिया होता है इसमें जो एनगल्फ करने में मदद करता है, गोल्गी बॉडी होता है, लाइसोसोम्स होता है, न्यूक्लियस होता है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो ये सब हमने पढ़ चुका है पहले। तो मैक्रोफेजेस का स्ट्रक्चर ऐसा होता है, ये भी प्रेजेंट होता है gingiva में।
अब न्यूट्रोफिल्स की बात करते हैं, न्यूट्रोफिल्स भी प्रेजेंट होता है। <clears throat> तो neutrophils are a type of white blood cells, again ये भी वाइट ब्लड सेल्स है हमारा, ल्यूकोसाइट्स बोलते हैं इसको, that act as your immune system first line of defence. कोई भी बैक्टीरिया आ जाएगा ना, सबसे पहला आपका न्यूट्रोफिल्स जाएगा लड़ने के लिए, अ, <clears throat> bacteria से, ठीक है। तो neutrophils help your immune system fight infections और हील इंजरीज। जैसे मान लो कोई भी, मान लो आपका gingiva में इन्फेक्शन हो गया, तो सबसे पहले ये न्यूट्रोफिल्स जाएगा वहाँ बैक्टीरिया से लड़ने के लिए, ठीक है, और जो भी इंजरी हुई होगी वहाँ पे वो उसको ठीक करेगा, ठीक है ना। इसका स्ट्रक्चर देखो ऐसा होता है, साइटोप्लाज्म इसका है, न्यूक्लियस ऐसा होता है, ग्रेन्यूल्स ऐसा होता है, तो ये स्ट्रक्चर याद रखो। <clears throat> Lymphocytes की बात करते हैं, लिम्फोसाइट्स भी प्रेजेंट होता है। लिम्फोसाइट्स भी एक टाइप का वाइट ब्लड सेल्स ही है, ये भी इम्यून सिस्टम, अ, को एक्टिवेट करेगा। Lymphocyte help your body immune system fight cancers वाले सेल्स, क्योंकि ओरल कैंसर्स होते हैं तो लिम्फोसाइट वहाँ पे मेजर रोल प्ले करता है। फॉरेन वायरसेस होते हैं या बैक्टीरिया हो गया, उनसे लड़ने का काम करता है ये। तो लिम्फोसाइट्स का न्यूक्लियस ऐसा होता है, साइटोप्लाज्म ऐसा होता है। Simple, clear. Plasma cell की बात करते हैं, प्लाज्मा सेल्स भी प्रेजेंट होता है। So a type of immune cell that makes large amount of specific antibodies. देखो प्लाज्मा सेल्स हमें पता है एंटीबॉडी बनाता है, तो एंटीबॉडी इसका काम है स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ एंटीबॉडी बनाना ताकि वो एंटीजन से लड़ सके, ठीक है ना। उसके बाद plasma cells develop from B cell, हमें पता है ये भी कि प्लाज्मा सेल बी सेल से निकलता है, एमसीक्यू ये याद रखना आप। That have been activated. A plasma cell is a type of white blood cells, ये भी एक वाइट ब्लड सेल्स का टाइप है, ये ऐसा दिखता है प्लाज्मा सेल। इसका मेन काम है ये एंटीबॉडीज़ को रिलीज करता है, ठीक है ना, लार्ज अमाउंट ऑफ एंटीबॉडीज़ बनाता है। <clears throat> अब बात करते हैं gingiva में blood supply कैसे होता है। सेल्स की तो हमने बात कर ली, अब blood supply कैसे होता है ये देखते हैं। So gingiva has a rich blood supply derive from three sources. तो gingiva में ना तीन जगह से हमारा blood supply आता है, एक तो पेरियोडोंटल लिगामेंट, एक तो एल्वियोलर वेजल्स और दूसरा सुप्रा पेरियोस्टियल वेजल। तो मतलब याद रखना gingiva में जितना भी ब्लड आ रहा है ना वो कहाँ से आ रहा है, सोर्स क्या है, एक तो पेरियोडोंटल लिगामेंट याद रखना, एल्वियोलर वेजल्स और सुप्रा पेरियोस्टियल वेजल्स, ठीक है। अब मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखो <clears throat> एक तो एल्वियोलर बोन में जो भी हमारे वेजल्स होंगे वहाँ से आएगा ब्लड, gingiva को मिलेगा। दूसरा सुप्रा पेरियोस्टियल वेजल्स जो पेरियोस्टियल होगा उसमें भी blood supply होगा, और पेरियोडोंटल लिगामेंट वहाँ। तो ये तीनों से हमें gingiva में ब्लड मिलता है, ठीक है, याद रखना आप।
Now lymph supply देखते हैं कैसा होता है gingiva का। तो जो भी लिम्फेटिक ड्रेनेज होता है gingiva कनेक्टिव टिश्यू से, वो कहाँ जाता है? रीजनल लिम्फ नोड में जाता है। तो lymphatic drainage starts in connective tissue papillae and drains into regional lymph nodes. तो हमारे रीजनल lymph nodes हमें पता है। देखो फ्रॉम मैंडिबुलर gingiva, अगर मैंडिबुलर gingiva से जा रहा है तो वो कहाँ जाएगा, कहाँ, अ, वो ड्रेनेज होगा? सब मैंडिबुलर और सब मेंटल lymph nodes में वो, अ, जाएगा, मतलब ड्रेनेज होगा उसका। अगर मैक्सिलरी gingiva है तो वो डीप सर्वाइकल लिम्फ नोड में जाएगा। तो ये याद रखना कि मैक्सिलरी gingiva का लिम्फ नोड कहाँ ड्रेन करता है? डीप सर्वाइकल लिम्फ नोड, और मैंडिबल का सब मैंडिबुलर और सब मेंटल लिम्फ नोड में, ठीक है, याद रखना ये एमसीक्यू। <clears throat> नाउ अब nerve supply कैसे होता है gingiva में, ये भी याद रखना है। तो nerve supply is derive from branches of trigeminal nerve. हमें पता है जो ट्राइजेमिनल नर्व, नर्व है वहाँ से सप्लाई होता है gingiva को, और number of nerve endings have been identified in the gingival connective tissue as a tactile corpuscles and temperature और पेन रिसेप्टर्स होते हैं इसमें, ठीक है। तो यहाँ से हमारा nerve supply होता है। <clears throat> तो thank you so much guys, I hope आप समझ गए होंगे। अगर कुछ नहीं समझ में आया होगा तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं उस अकॉर्डिंग आपको समझाने की कोशिश करूंगा। ऐसे ही पढ़ते रहिए। Thank you so much.